एक बयान जिससे फिर पुरानी सियासत गर्मा गई, एक बयान जिससे भाजपा के पहले प्रधानमंत्री पर सवाल उठ गया, एक बयान जिससे कांग्रेस की संस्कृति पर भी सवाल उठने लगे। आज हम आपको बताएंगे कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मणिशंकर अय्यर के एक बयान से कैसे विवाद शुरू हो गया। नमस्कार, स्वागत है आपका the Nagari news में। मैं सिद्दिका मनोहर सोनी आपके साथ। कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर ने अपने उस बयान को फिर से दोहराया है जिसमें उन्होंने कहा था कि नरसिम्हा राव भाजपा के पहले प्रधानमंत्री थे। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर बयान क्या है। पूर्व केंद्रीय मंत्री मणिशंकर अय्यर ने बुधवार तेईस अगस्त को आरोप लगाया कि पूर्व प्रधानमंत्री पी वी नरसिंह राव सांप्रदायिक सोच वाले व्यक्ति थे। अय्यर ने राव को देश में बीजेपी का पहला प्रधानमंत्री बताया। उन्होंने कहा कि भाजपा के पहले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी नहीं बल्कि पी वी नरसिम्हा राव थे। इसी के साथ उन्होंने अपनी किताब का भी जिक्र किया। अय्यर की आत्मकथा Memoirs of a Maverick the first fifty year सोमवार को बाजार में आई थी। इस पुस्तक में अय्यर के दून स्कूल से लेकर सेंट स्टीफन कॉलेज और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय तक तथा एक शीर्ष राजनयिक से लेकर तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी के करीबी सहयोगी तक के सफर तक का जिक्र किया गया है। अब इसी बयान पर आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया। पूर्व प्रधानमंत्री पी वी नरसिम्हा राव के पोते एन वी सुभाष ने कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर पर पलटवार करते हुए कहा कि मेरे दादा सांप्रदायिक नहीं थे। कांग्रेस कभी अपने ही नेताओं की इज्जत नहीं करती है, खासकर पी वी नरसिम्हा राव की, क्योंकि वो आर्थिक सुधार करने वाले नेता के तौर पर जाने जाते थे। अय्यर ने मेरे दादा पी वी नरसिम्हा राव को बीजेपी का प्रधानमंत्री कहा, इसका बहुत स्वागत है, लेकिन उन्हें सांप्रदायिक बताना सही नहीं है। वहीं अय्यर के इस बयान पर भाजपा ने भी पलटवार किया है। भाजपा ने कहा कि गांधी परिवार के प्रवक्ता को गांधी परिवार के अलावा किसी और का प्रधानमंत्री बनना बर्दाश्त नहीं है, भले ही यह शख्स कांग्रेस से ही क्यों ना हो। वहीं इसी मुद्दे पर भाजपा प्रवक्ता sambit patra ने कहा कि लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं और मुकुटमणि फिर चमक गए हैं। इस बार उन्होंने विशेष रूप से तीन पी पर बात कही, परिवारवाद, पक्षपात और पाकिस्तान। एन वी सुभाष ने आगे कहा कि गांधी परिवार के करीबी अय्यर ने कभी पी वी नरसिम्हा राव से उनके काम के बारे में सवाल करने की हिम्मत नहीं की, लेकिन अब उनकी मृत्यु के उन्नीस साल बाद उन्हें सांप्रदायिक बताकर उनकी ईमानदारी पर सवाल उठाना ठीक नहीं है। मौत के उन्नीस साल बाद मणिशंकर अय्यर उन पर सवाल उठा रहे हैं। इस दौरान sonia gandhi भी मौजूद थी। इससे हमारी आशंका को बल मिलता है कि sonia gandhi ने जानबूझकर पी वी नरसिम्हा राव के पार्थिव शव को कांग्रेस मुख्यालय में नहीं घुसने दिया था। कांग्रेस नेता और पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव को सांप्रदायिक बताते हुए बाबरी विध्वंस के लिए जिम्मेदार ठहराने के बाद अब देखने लायक यह होगा कि कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर के इस बयान पर कांग्रेस आलाकमान का क्या रुख रहता है। शुक्रिया।